यामी गौतम हिंदी सिनिमा की बहतरीन अभिनेतरी हैं, उन्होंने कई हिंदी फिल्मों में काम किया है। अब उनकी आने वाली फिल्म चोर निकल के भागा रिलीज होने के लिए तयार है। इस फिल्म में यामी गौतम के साथ सनी कौशल नजर आने वाले हैं। सनी और यामी पहली बार किसी फिल्म में साथ नजर आने वाले हैं. यह फिल्म 24 मार्च को रिलीज होने वाली है, लेकिन सिनेमा घरों में नहीं बलकी OTT पर. नेटफ्लिक्स ने गुरुवार को इस फिल्म की रिलीज के बारे में जानकारी दी है. चोर निकल के भागा की कहानी की बात करे तो कुछ दिन पहले इसका ट्रेलर रिलीज हुआ था. इस फिल्म में यामी गौतम एर होस्टेस की भूमिका में हैं, वही सनी कौशल यातरी की कि दार में हैं, जो कि आमी की मंगेतर बने हैं और डोनों कर्ज में दूबे हुए हैं. डोनों बचने के लिए हीरों की चोरी का प्लान बनाते हैं. हालां कि यह प्लान तब फ्लॉप हो जाता है, जब प्लेन हाइजेक हो जाता है. यह घटना 40,000 फुट की उचाई पर होती है. हालां कि यह हाइस्ट है यह हाइजेक यह सिस्पेंस इस बात का खुलासा तो फिल्म रिलीज होने के बाद होगा. चोर निकल के भागा का निर्मान में डॉक फिल्म्स ने किया है. इसके निर्देशक अजय सिंग है. फिल्म का लेखन अमर कौशिक ने किया है. जुस्त्री, कि समय पहले यामी गौतम की लॉस्ट जी पांच पर रिलीज हुई थी. इस फिल्म में यामी ने क्राइम रिपोर्टर का किरदार अदा किया था. वही सनी कौशल की बात करे तो वह विक्की कौशल के भाई हैं. इस से पहले सनी कौशल की शिद्दत और हुर्दंग भी ओ ट पर रिलीज हुई थी. वही सिनेमाघरों में उनकी जानवी कपूर के साथ उनकी फिल्म मिली रिलीज हुई थी.